Hey hi guys, FilmiFever में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक सक्सेसफुल दिवाली वीकेंड के बाद अब एक नई फिल्म का टीजर सामने आया है हमारे सामने, जिसका नाम है Baby John. और ये टीजर नहीं बल्कि टास्टर कट बोलकर जो मेकर्स हैं हमारे सामने रख रहे हैं। अब टास्टर कट क्या होता है? टास्टर का मतलब तो यही होता है कि एक छोटा सा हिस्सा, एक सैंपल, एक हिसाब से छोटा सा सैंपल जो हमारे सामने दिखाया जाए और हम उसे समझ सके और उसके बारे में थोड़ा सा एनालाइज कर सके। इस हिसाब से इस टीज़र को हमारे सामने डाला गया है। और टू बी वेरी ऑनेस्ट, जब मैंने इस टास्टर कट को देखा है, इस टीज़र को ही समझ लीजिए जो देखा है मैंने, अमेजिंग। जी हाँ, मतलब मुझे एक हिसाब से ऐसा लग रहा है कि ये एटली की ही फिल्म है। हाँ, एटली की फिल्म है, इसको प्रोड्यूस कर रहे हैं और इसके जो डायरेक्टर हैं कलीस। तो यार, क्योंकि एटली की फिल्म है, टास्टर कट है, Baby John फिल्म का नाम है, Varun Dhawan नज़र आ रहे हैं और जिस हिसाब से जो सिनेमेटोग्राफी नज़र आ रही है, फास्ट पेस में जो टास्टर कट नज़र आ रहा है, अलग अलग दृश्य नज़र आ रहे हैं, छोटी बच्ची नज़र आ रही है और Varun Dhawan का अलग अलग लुक नज़र आ रहा है, एक्शन सीक्वेंसेस जो नज़र आ रहा है, उसे देखकर मैं कह सकता हूँ यार कहीं ये लोग जवान के साथ कोलैबोरेट ना कर ले, और अगर ऐसा होता है तो मज़ा ही आ जाएगा। धमाकेदार तरीके से ये जो फ्रेंचाइज है आगे बढ़ बढ़ सकती है, ठीक है, ऐसा मेरा मानना है। लेकिन ओवरऑल टास्टर कट मुझे Baby John का बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेसिव लगा है। आपको बता दूं, Baby John ये जो फिल्म है 2016 की ब्लॉकबस्टर तेरी की ऑफिशियल रीमेक है। और आपको बता दूं, ये जो टीज़र है इसे देखकर मैं बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हुआ हूँ। मतलब एक हिसाब से हम कह सकते हैं कि ये एक मासी फिल्म है और जो मासी फिल्म है उसके अंदर वो सारे एलिमेंट होने चाहिए, एक्शन होना चाहिए, इमोशन होना चाहिए, थ्रिल होना चाहिए और परफेक्ट एक्शन कोरियोग्राफी, डायलॉग्स और साथ ही साथ वो जो बीजीएम होता है, जो थामन सर ने जो बीजीएम दिया है वो भी धमाकेदार लग रहा है। तो सारे के सारे एलिमेंट्स दोस्तों Baby John के टास्टर कट में मुझे नज़र आया है। और आपको बता दूं, ये जो फिल्म है क्रिसमस के दौरान रिलीज़ होने वाली है ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर, और अच्छे टाइम पे लोग रिलीज़ कर रहे हैं टू बी वेरी ऑनेस्ट। और क्रिसमस एक ऐसा वक्त होता है जब सभी लोगों की छुट्टियां होती है, तो I am damn sure अच्छा खासा कलेक्शन की भी हम उम्मीद कर सकते हैं, ठीक है। और वहीं अगर मैं Varun Dhawan की बात करूं तो दोस्तों Varun Dhawan जो है बहुत दिनों बाद नज़र आ रहे हैं, देर आ रहे हैं लेकिन दुरुस्त आ रहे हैं। अच्छी खासी फिजिक नज़र आ रही है उनकी, कॉन्फिडेंस जो है उनके बॉडी लैंग्वेज में नज़र आ रहा है, डायलॉग डिलीवरी भी वो काफ़ी इम्पैक्टफुल तरीके से दे रहे हैं। तो ये सब देखकर मुझे अच्छा लग रहा है। वहीं अगर विलन जैकी श्रॉफ की अगर मैं बात करूं तो यार खतरनाक खतरनाक, अलग अलग फिल्में हम देख रहे हैं और उनमें जब भी जहां भी जैकी श्रॉफ नज़र आते हैं कुछ अलग ही कर कर हमारे सामने आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी खतरनाक नज़र आ रहे हैं। देखते हैं कि किस हिसाब से इस विलन से हमारे Varun Dhawan जो है ये भिड़ने वाले हैं। ठीक है, Varun Dhawan की ये अठारहवीं फिल्म है, वी डी एटीन है और इस फिल्म में देखते हैं वो कितना जान डालते हैं, खास होगा हमारे लिए देखना। उसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं इस फिल्म के अंदर कीर्ति सुरेश भी नज़र आने वाली है, वामिका गब्बी भी नज़र आने वाली है और राजपाल यादव भी नज़र आने वाले हैं। हालांकि हाल ही में राजपाल यादव को लेकर काफ़ी बातें चल रही थी, लेकिन कोई बात नहीं, अभी उनकी जो फिल्म है भूल भुलैया थ्री की अगर मैं बात करूँ, अच्छा खासा प्रदर्शन कर रही है और यहाँ पर अब एक और उनकी फिल्म नज़र आ रही है। और Varun Dhawan के साथ मैंने देखा है कि राजपाल यादव की बहुत ही अच्छी जुगलबंदी होती है, तो यहाँ पर भी देखना खास होगा कि क्या होने वाला है। राजपाल यादव के कैरेक्टर की अगर मैं बात करूँ तो देखना खास होगा। उसके अलावा मैं आपको बता दूं, एटली जो हैं वो एक ऐसे डायरेक्टर हैं, ऐसे फिल्म मेकर हैं जो किसी भी फिल्म को ब्लॉकबस्टर करा सकते हैं। इस टास्टर कट को देखने के बाद मैं कह सकता हूं कि ये ऐसा होने वाला है, शॉर्ट शॉर्ट होने वाला है, ऐसा लग रहा है मुझे। और यहाँ पर Varun Dhawan को जिस हिसाब से वो पेश कर रहे हैं इस फिल्म के अंदर, खतरनाक है, तो मैं काफ़ी ज़्यादा होपफुल हूँ इस फिल्म को लेकर। वैसे तो दोस्तों मैंने थ्योरी तो नहीं देखी है, लेकिन थ्योरी देखे बगैर मैं ये कह सकता हूँ कि टीज़र में जो मैंने देखा है उसको देखकर साफ लग रहा है कि ये एक रिवेंज ड्रामा वाली फिल्म होने वाली है और बहुत ही स्टाइलिश फिल्म होने वाली है, ऐसा मुझे लग रहा है। ठीक है, तो मैं तो अगर कहानी की बात करूँ तो मैं Baby John को ही देखना पसंद करूँगा, कोई पुरानी फिल्म देखना पसंद नहीं करूँगा, क्योंकि अगर मैं पुरानी फिल्म अगर देख लूँगा तो मज़ा थोड़ा किरकिरा हो सकता है। अगर टीज़र ख़राब होती तो मैं पुरानी फिल्म देख लेता, लेकिन टीज़र इतना अच्छा है, टास्टर कट इतना अच्छा है कि मैं अब इसी फिल्म को देखने वाला हूँ क्रिसमस के दौरान। तो टीज़र मुझे दोस्तों अच्छा लगा है, आपको कैसा लगा है ज़रूर बताएं दोस्तों हमारे कमेंट सेक्शन पर। देखते रहे आपका अपना channel FilmiFever. This is Ravi Gupta signing off. Thank you, bye bye.